7 News देख रहा हैं आप उत्तर प्रदेश की इस प्राइम डिबेट में आपका स्वागत है उत्तर प्रदेश के बदायू में दो बच्चों की हत्या से पूरा प्रदेश आस दहल गया है मामले में अब स्रियासत भी शुरू हो गई है समाजवादी पार्टी आरोप लगा रही है कि भारत्य जनता पार्टी अपराधियों को सरक्षन देती है वहीं भारत्य जनता पार्टी का कहना है कि इस मामले में कड़ी कारवाई की जा रही है और अब तक भी इस मामले में कड़ी कारवाई की गई है एक आरोपी को एनकाउंटर में धेर कर दिया गया है साथी साथ पुले साधिकारियों को कड़े नर्देश दिये गये है कि इस पूरे मामले में कड़ी से कड़ी कारवाई की जाए किसी भी आरोपी को बक्षा नहीं जाएगा ये स्यम योगी आदतिनात ने आदेश दिये है वहीं सपा आरोप लगा रही है भारतिय जनता पार्टी पर कि बीजेपी दंगा फसाद कराकर अपनी राजनीती चमकाना चाहती है इस पूरे मुद्दे को सांपरदाईक रूप दिया जा रहा है क्योंकि आरोपी मुसलिम है और जिन बच्चों की हत्या की गई है वो हिंदू समुदाय से आते हैं ऐसे में ये बड़ा आरोप समाजवादी पार्टी बीजेपी पर लगा रही है बीजेपी का कहना है कि बदायू की घटना पर सपा घटिया राजनीती कर रही है अगर सपा की सत्ता होती तो अपराधियों को सरक्षण होता जिबकि योगी सरकार में हमेशा अपराधियों पर बुल्डोजर चला है योगी सरकार में अपराधियों के खलाफ कठोड़ता से कारवाई होती है बदायू कांड में भी अपराधी के साथ पूरी कठोड़ता बढ़ती गई है उन पर कड़ी कारवाई की जा रही है अब ऐसे में सवाल उठता है कि जिस प्रदेश में मुख्या यानि योगी आदरतनात के नाम से अपराधी कापते हैं और पुलिस के नाम से भी अपराधियो सेखने के कोशिश कर रहा है इसी पर आज चर्चा करेंगे इसी पर चर्चा करेंगे हमारे साथ कुछ महमान भी जुड़ेंगे लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है क्या इस मामले पर भी समाजवादी पार्टी राजनीती कर रही है और क्या ये मुद्धा वाकई अपनी आरोपियों पर कठोरता बढ़ती जाए एक आरोपी का इंकाउंटर कर दिया गया है उनको इंकाउंटर में धेर किया गया है दूसरा आरोपी फराड चल रहा है जिसकी तलाश में पुलिस जुटी हुई है तो बदायू हत्याकार में सियासत तेज हो गई है सत्ता पक्ष और विपक्ष में वार पलट वार भी देखने को मिल रहा है एक तरफ एक माने अपने दो मासूम बच्चों को खो दिया है पुलिस कारवाई कर रही है आरोपियों को कड़ी सजा देने का आश्वासन दे रही पूरे मामले में उनको बख्षा नहीं जाएगा अला कि अभी तक सामने नहीं आ पाया है पुलिस मामले में कुछ भी कहने से बच रही है कि यह हत्या आखिर की क्यों गई है साजित का इंकार्टर हो चुका है और मामले में जो दूसरा आरोपी है जावेद वो फरार हो चु बच्चों की मौथ किसके अंदर गयाइक भाजपा की सरकारा बाच्पा का नेगलनिघमने मेर है वर जिला पंचया सदस में बाजबा की थाला है रषब पयुव्वय से और विपक्ष में लगाते है शर्मानी है उत्तरप्रदेश में लगातार जो है बच्चों के पेपर लीक हो जा रहा है चोटे बच्चों की हत्या की जा रही है और वहां बैटके बयानवीर की तरीके से बाते बोल रहे हैं तो दुर्भागे है कि समाजवादी पाटी की सोच किस तरह से एक घटना हुई है बधाईयू में परिवार के साथ उनको समवेदन चीलता दिखानी चाहिए नहीं इस पर राजनीती करनी चाहिए और राजनीती भी क्या कर रहे हैं संप्रदाइक्ता की क्योंकि उनका वोट बैंक चलता है जहां पर कोई व्यक्ती एक घुसता है वो घुसके अंदर बच्चों की हत्या क मेरे पास शब्द नहीं कि मैं उस घुटना का वरतस्ता और निंदा कर सको जितनी की जाए वो का मुझे एक चीज़ जरू कहनी इस मामले में कि अपराजियों को और इसमें सहायक लोगों के खलाब कठोड़तम कारवाई होने हैं घुटना दुखद है छोटे बच्चों की ह पुलिस अपना काम कर रही है त्वरित कारवाई हुई है मैं समस्ता हूं कि दूसरे मुल्जिम की भी तलाज तेजी से हो रही है और बहुत दिन वो भी कानून के हाथ से बच नहीं सकते तो एक तरफ जहां बदायू हत्याकान पर पुलिस अपनी कारवाई कर रही है आरोपियों की गिरफतारी के लिए दबिश दी जा रही है एक आरोपि को एंकाउंटर में धेर किया गया है जो दूसरा फरार आरोपि चल रहा है उसकी तलाज के लिए पुलिस दबिश दे रह रही है वहीं राजनीती भी इस पर खूब हो रही है सपा का कहना है कि बीजेपी ऐसे अपराधियों को सरक्षर देती है और मौका आने पर उनका इस्तमाल करती है ताकि चुनाव में उसको फायदा मिले उनका वोट बैंक भड़े लेकिन बीजेपी का कहना है कि ये योगी ह सामने आते हैं इस पर राजनीती नहीं होनी चाहिए क्योंकि पुलिस अपना काम इमानदारी से कर रही है और पुलिस को कड़े आदेश दिये गए है कि मामले में जतनी हो सके कठोरता बढ़ती जाए ताकि अपराधियों के लिए एक नजीर साबित हो सके और उनमें सिस्ट इस पर राजनीती नहीं होता है इसलिए अगर सपा इस तरीके के आरोप लगाती है तो उनको अपने गरहवान में जाकना चाहिए कि उनकी सरकार में क्या होता था किस तरीके से अपराधियों गुंडे माफिया हावी रहते थे जनता पर और पुलिस डर कर रहती थी लेकिन जहां पर पुलिस को पूरी छूट है अपराधियों पर कारवाई करने को लेकर और सिस्टम को स्वतंत्र किया गया है ताकि वो अपराधियों पर कड़ी और कठोर कारवाई कर सके और इस मामले में भी कड़ी कारवाई की जाएगी अपराधियों पर लेकिन समाजबादी प तो बदायू हत्याकान पर सियासत तेज होती दिख रही है विपक्षी निताओं के तमाम बयान सामने आ रहे हैं कॉंग्रिस का कहना है कि इस घटना के बारे में कुछ भी कहने के लिए शब्द नहीं है इसी पर चर्चा के लिए हमारे साथ हमारे महमान जुड़ गया है उनका पत्रकार है आशी इस्तिवारी बीजेपी नेता और ज्यान प्रकाश चतुरवेदी रिटाइड आईपेस ऑफिसर हमारे स्ताज जुड़े हुए हैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है और चर्चा की शुरवात मैं आपसे करना चाहूंगी धर्मेंदर कुमार जी इन जो सरीके से आपके नेता बयान बाजी कर रहे हैं इस पूरे मामले को सांपरदाइक्ता का रंग आप लोगों ने दे दिया है पूजा जी सबसे पहले तो बदायों में जो घचना हुई है यह सब्सक्राइब को सब्दों में इसकी निंदा नहीं दी जा तकी तबाल यह है इसको अंबरदाई के रंग जाती रंग जदेने से ज्यादा ज़र इसके बिकृत मालसिक्ता का परादी है जिसने भी यह किया है उसको इस इस अपराद की निगाज दे था उसको उचित दंड मिलना ज़रे था तो पुलिस आपके इस आप से काम नहीं कर रहे ह है इसको लोगों के भी धार्मीत रंग दे करके उसका लाव लेना चाहती है इसका पुराना तगल है यह आप ही देख रहे हैं जब यहां चुनाओ का समझ चलना है जो चलना है तो ऐसे में जब प्रदान मंत्री जी के वादे स्मार्ट सेटी बनी नहीं बनी गंगा साप हु है और साम को दूसरे दिन तीसरे दिन जो है करोड़ो रुपया भारती जन्ता पार्टी के काउंट में इलेक्टोरल बांड के माधिन बहुत जाता है जो भारत के इतिहास में सबसे बड़ा व्रश्याचार का नमूला है लेकिन किस तरह से भारती जन्ता पार्टी उसके ने अगर इसके पीछे की क्या मंसा थी अगर उसको पकड़ के पूछता आच हुए होती घटना का अमावर हुआ होता तो पता चल जाता कहीं कहीं हमको तो यह ऐसास होता भारती जंता पार्टी इंकाउंटर करके इसके पीछे कुछ शुपाना चाहती है जिस तरह सबसे बड़ा स इस तरह से गलत सब्दों का उप्योग करते हैं लेकिन देखने में जो प्रियोग करते हैं उत्तर प्रदेश के मुझे बताएंगे आप रहे हैं जिस तरह से समाज में नफरत पैदा कर रहे हैं लगातार बर्गों में संब्सक्राइब कहते हैं कि यूपी अपराध मुक्त हो चुका है लेकिन बापजूद इसके ये जो तस्वीरे सामने आती है इस तरह की की तस्वीरे तो आप से सवाल उठेंगे और पूछा जाएगा कि क्या वज़ए हैं अपराध मुक्त प्रदेश में इस तरीके से अपराध होते हैं जह करने का दुसाथ करेगा तो अगले चवराय पर यम्राज उनको फड़ेंगे जिस तरीके की यह घटना का अंजाम बंदायों में दिया गया है एक नाई जो बाल काटने का काम करता है वो अपनी बीवी के प्रेगनेंसी के लिए पाथ जार उपए उभार मांगने के नाम पर ध इसके पीछे का आपको कारण है जो लगातार विपक्ष पहलाना चाहता है समाज के अंदर जातियों के नाम पर बात करके घरमाधारित बात करके आप देखिए समाजवाजी पार्टी के हमारे मित्र अभी बहुत लंबी चोड़ी बाते कर रहे हैं इनका अगर आप इस चु इस चुनाओ लड़ने के लिए कुल मुद्दे नहीं है जो विपक्ष है वो कनी ला कनी संप्रदाइस का फैलाना चाहता है जाना चाहता है जिस तरीके से इस मामले में राजनीती हो रही है क्या लग रहा है यह राजनीती का मुद्दा है जो तरीके से सपा कह रही है कि आरोपियों को सनक्षन देती है और चुनाओ के समय में जानबूच कर इस तरीके के काम कराये जाते हैं ताकि वहाँ पर वोट बैंक को एक तरफा वोट बैंक को किसी तरीके का फाइदा हो सामने आते हैं तो सवाल तो उठेंगे लेकिन राजनीती इन पर होनी चाहिए पुजा जी मैं आपकी इस बात का जवाब देदें कि पहली चीज तो यह है कि बनायूं की घटना पर किसी भी दल से चाहे वो बीजेपी हो समाजवादी पार्टी या कोई भी दल हो पहले तो राजनीत होनी ही नहीं चाहिए चुकि यह मुद्दर राजनीत का नहीं है लोगों को या राजनीतिक दलों को पहली चीज यह देखना चाहिए कि उट्दर हुआ देस में आचार से रागू है उस दौरान रमजान का महिना चल रह ज़रा है होली आने माली है चुनाओ पर करिया शुरू हो चुकी है और उस दौरान ये घटना हो जाना एक दरजनाग और दुखत घटना है इसमें कोई पेसे बर अपरादी नहीं था हो जिस तरह से समाजवादी पार्टी इसको दिखा रही है कि गुंडे कहां है गुंडे है भार्सी जंता पार्टी इस तरह की राजनीत क परादी किस्म का अभ्यक्ति है आज में जिस चीज को लेकर अभी जैसा भार्सी जंता पार्टी के प्रवक्ता ने भी बताया कि पैसे रिक्ते लेने को लेकर जो भी मामला बना और वो इरिटेट हो गया किसी बास को लेकर उसने ऐसा किया लेकिन आप एक तरफ यह समाजवाधी पार्टी के सरकार में दंगे होते थे मुझपत कर में दंगे हो और करेंगे रेकिर कीרכ में और किसी का मकसद हो इससी करना थे करma करहते और Kisir प्रकाश श्यतुर्वेदी भी हमारे साजुड़े हुए हैं करना है शांति पूंट तरीके से बड़ा सामेरिक प्रस्ण किया है पहली बात तो यह प्रस्ण है क्राइम पॉलिसिंग का क्राइम हुआ पॉलिसिंग दिखाई भी पड़ रही है तो मुझे लगता है कि किसे भी बहुत उन्मादित नहीं होना जी है किसी भी धर्म के व्यक्त को और किसी भी राजनीता को उसमें उन्माद फैलाने वाली बाते तो कत्ता ही नहीं करनी जी है क्योंकि इसमें तीन बहुत बड़े तेवहार हमारे सामने हैं और आपको दिखाई भी पड़ा तेवहार अगर देखिए तो मुसल्मानों का है रमजान का पाक महिना ही बहुत तो हमें लगता है कि यह राजनीताओं को अपना तेवहार मनाएं और यह इन दोनों के तेवहारों में अपना खलल न डाले इनके भड़काऊ बयान है कही ने कहीं लोगों की भावनाओं को और ज़्यादा बढ़काते हैं और फिर वहाँ पर उन्मात की स्थी पैदा करते ह आप इतना मान दीजे इन लोग के भड़काने से किसी भी नेता के मैं किसी भी पार्टी का नाम नहीं ले रहा हूं आपने यह मैसूस किया होगा कि कोई भी व्यक्ति कोई जनता का सामाने व्यक्ति इनके भड़काने पर भड़क नहीं रही है अपने उत्पेजित हो जारी है अगर उनमादित हो जारी है लिकिन यह तक बहुत बड़ी परपकता प्रजातात्र में आई है कि जनता इनके भड़काने बने बढ़क रही है यह के वल क्यों पेस्बुक तरह जा रहा है यह कोई साउंड नहीं किसी भीनेता कि कोई साउंड बढ़काने के मामले में जनता हमें अपराधी के परोड़ना है या धनम जाती विशेश के परोड़ना यह दूसरा मुद्दा है तो जनता इन नेताओं को न जो जनता के बीट में जा रहे है वोट मागने उनको यह कहना है चतुरवेदी जी एक और सवाल मेरा है समाजवादी पार्टी जस तरीके से कह र जाता है तो यह एंकाउंटर कितना जरूरी हो जाता है और कितना सही है ऐसे माम लो में फूझा जी मुझे जहां तक यारा याद आता है मुझे कि ट्रेनिंग के दोरान मुझे किसी गोली चलाने वाले पर फूल माला देने का विधान नहीं सिखाया गया तो आप वो गोली जाते तो आप वह लगोप वह हुटार ओहठान 으ल् insights यह कर आपको मालूम है मुझे जाएं पो क्यार वाली बात आपका अपराधी ke लेने पर आपको हमएगा जाये हो आपके पास आना चाहूंगी आप से जाना चाहूंगी जब कहीं कॉंग्रिस शासत प्रदेश में दंगे वंगे होते हैं तो आप सीधे वहां के मुख्यमंत्री का स्टीफा मांग लेते हैं अब बदायू में यह थ्याकांड हुआ है तो कॉंग्रेस मुख्यमंत्री का स्टीफा मांग रही है इस पर आप क्या कहेंगे आपका मैं जवाब लूगी लिकिन उससे पहले अखलेश यादम ने इस पूरे माम प्रसासिन की नाकामी थी तो बताओ तीस अधिकारी सुस्पेंड उते ऐसी कई घटना है जाए घटना होने के बाद सरकार ने कारवाई किया अधिकारी को हटाना पड़ा तो सुना आपने राम गुपाल जी का कहना है कि जब चुनाव आते हैं तो जान बूच कर इस तरीकी के अपरात कराई जाते हैं ताकि चुनाव में फाइदा हो क्या कहेंगे आशीज जी जब दंगे होते हैं तो दंगे के पीछे के कारव दूसरे होते हैं और यह जो बंदायू में घटना हुई है इस घटना में ना कोई धार्मिक एंगल का सामने आया है ना कोई इस तरीके की लड़ाई जगडे पहले कभी सामने आया है वो एक बंदा गया उसने वहां पर पैसे मांगे की बीवी ट्रेजनेंट है और उसने जाकर यह घटना घटी है इसको अगर यह दंगे से जोड़कर देख रही है तो यह दंगे से जोड़ने वाली घटना नहीं है यह तो अलब सड़न यह घटना हुई और इसका जवाब लेते हैं धर्मेंदर जी क्या कहेंगे आप आपके पास वाकई कोई मुद्दे नहीं पचे है जो इस तरीके के हत्याकान में भी आप अपनी राजनितिक जमीन तला कर दे रही है उसका कारण है कि जब से भार्टी जिन्ता पार्टी सट्था में आई है देश के अंदर आमन चैन समाथ करने का काम किया है लोगों में आम जंता में तना गुप्ता है कि उसका भरोसा पुलिस प्रसाफिन से और इस सरकार चूट गया है जब इस तरह की घटना होती है चाहे आप देवरियाद देखने चाहे यह घटना हुई अभी देखे हरियानम क्या हुआ जहां तक दंगेजबात है मडीपुर में क्या हुआ है चूंकि उसका सरकार से वरोसा उठ चुका है तो जनता खुद फचला कर देना चाहती है उस्तर प्रदेश के अंदर कई जहां पुलिस वालों के उपर जनता ने हमला कर दिया किस तरह से एक इस्पेक्टर की हट्ता भार्टी जनता पार्टी के लोगों ने कर दी थी देखिए सबसे बहुत प्रकाश जी मैं आपसे एक जवाब चाहूंगी चोटा सा जिस तरीके से सिस्टम पर सवाल उठ रहा है आपको क्या लगता है? सिस्टम की कितने खामे यहां पर है? सिटम की किरिया वो प्रकाश जो पुलिस वालों को बिल्कुल बख्षने के मूल में एक जाज करती है तो निस्पक्स जाज में जब सादी चीजे आ जाती तो पुलिस पार्टी के लोगों पचाएंगे ने क्या जो चंदा मिलता है पार्टी के लोगों के पुलिस को समझ के कोई इंकाउंटर नहीं होता है प्लैंड के साथ कटना हुई घटी कोली चली काई पुलिस वाला मरा करीओ मरा ठीक है इस मामने में भी पुलिस को भी खुले आदेश दिये गये हैं कि कठोड़ता बढ़ती जाए अपराधियों को किसी भी तौर पर ना बक्षा जो आरोपियों को लेकर पुलिस सदिकारियों को साफ नर्देश दे चुकी है अपराधियों पर कडी सजा का प्रावधान किया जाए अपराधियों के लिए एक नजीर सेट किया जाए ताकि आगे कोई भी अपराधिया अपराध करने से पहले कापे अब देखना होगा कि पुलिस किस तरीके से इस मावले में आगे कारवाई करती है और पीडिक परिवार को कब तक इंसाफ दिलाती है फिलहाल के लिए मेरे साथ इतना ही लगातार खबरों के लिए देखते रहे हैं